हेलो नमस्कार, मैं Dr Naval Patel, dermatologist एवं hair transplant surgeon Aura Clinic Raigarh Chhattisgarh. आज इस टॉपिक में मैं बात करने वाला हूँ हेयर फॉल, हेयर लॉस या हेयर थिनिंग के बारे में, जो कि खून की कमी, हीमोग्लोबिन की कमी या हमको कहना चाहिए कि एनीमिया के कारण होता है। बहुत सारे लोगों में या हमारे भारत में अधिकांश महिलाओं में खून की कमी होती है। एनीमिया बहुत कॉमन है। बहुत लोग यह मानते हैं 11 ग्राम हीमोग्लोबिन है मतलब हमारा हीमोग्लोबिन बहुत अच्छा है, जिन्हें ये सही नहीं है। हीमोग्लोबिन 13-14 ग्राम 15 ग्राम यह रहना एक आइडियल स्टैंडर्ड और अच्छा चीज़ है। अगर आपका हीमोग्लोबिन 9 ग्राम से कम लंबे समय तक है तो आपको हीमोग्लोबिन की कमी के कारण एनीमिया होगा और उस एनीमिया के कारण में हेयर थिनिंग होना शुरू हो जाता है। आपके बालों के जड़ पतले हो जाते हैं, बहुत जगहों में बाल पूरी तरीके से जड़ से लॉस हो जाते हैं और पूरे हेयर थिनिंग हो जाते हैं, लस्टरलेस मतलब उनकी जो चमक खो जाती है, बेजान हो जाते हैं और बालों की ग्रोथ भी कम हो जाती है। एनीमिया के कारण बालों में जब ग्रोथ कम हो जाती है तो उसके ट्रीटमेंट के लिए केवल आयरन के सप्लीमेंट देने से ही ठीक नहीं होता है, इसके लिए और अलग थेरेपी की ज़रूरत होती है। तो ये आयरन की कमी अधिकतर क्यों हो जाती है? आयरन की कमी अधिकतर जो होती है न्यूट्रिशन मतलब खान पान में कमी के कारण अधिकतर इंडिया में प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है और महिलाओं में अधिकतर जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है इनके कारण में कमी हो सकती है। कभी-कभी खून में हम कमी देखते हैं कि किसी भी प्रकार का कृमि है या पेट में कोई खराबी है, ब्लड लॉस हो रहा है, उनसे भी हो सकता है। इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैं हेयर को कैसे हम ठीक कर सकते हैं उसके बारे में आ, कुछ टिप्स देने वाला हूँ। जैसे अगर किसी को भी हेयर की कंप्लेंट्स आ रही हैं तो आपको मुख्यतः ये ध्यान देना चाहिए कि बाल झड़ रहे हैं और क्या उसके साथ में आपको आपका जीभ थोड़ा पीलापन दिखता है, आंखों में पीलापन है, हाथ को जब आप अच्छे से स्ट्रेच करके देखते हैं तो उसमें लालिमा, एक लालपन नहीं दिखाई देता है, मतलब आपको एनीमिया, खून की कमी हो सकती है, थकान लगता है, क्या चिड़चिड़ापन लगता है, या आप जल्दी थक जाते हैं, सांस जल्दी फूल जाता है, ये भी एनीमिया का एक अदर सिम्टम हो सकता है। हेयर तो लॉस हो ही रहे हैं, इन हेयर को वापस रिटेन करने के लिए या आपके हेयर की ग्रोथ को अच्छा करने के लिए कुछ मैं सुझाव दे रहा हूँ। इन सुझावों को आप अगर सही तरीके से करेंगे तो आपकी इम्प्रूवमेंट ज़रूर मिलेगा। सबसे पहला इसके लिए आता है कि आप एक कंप्लीट ब्लड काउंट के साथ ही साथ में आप आयरन प्रोफाइल मतलब जिसमें सीरम का आयरन और सीरम का फेरिटिन देखने की ज़रूरत होती है, इसको एक ब्लड टेस्ट आप लैब से करा लीजिए। उनके रिपोर्ट के आधार पे अगर आयरन की कमी है तो आयरन युक्त भोजन, हीमोग्लोबिन कमी है और साथ ही साथ में कुछ और पैरामीटर में यह दिख रहा है कि वह हीमोग्लोबिन आपके बी कॉम्प्लेक्स के कारण ना होकर के आयरन की कमी के कारण है, तो आयरन युक्त भोजन आयरन की गोलियां या आयरन के सिरप, और साथ ही साथ में बहुत ज़्यादा कमी होने से ब्लड लॉस ज़्यादा हो गया है तो आप खून का, खून की बॉटल भी आप चढ़वा सकते हैं और साथ में या कोई इंजेक्शन भी ले सकते हैं। इनके साथ ही साथ में जैसे कुछ डाइट मैंने बताया कि आयरन युक्त भोजन या आयरन युक्त चीज़ें ज़्यादा किन में होता है, सीजनल फ्रूट्स में ज़्यादा मिलते हैं, लेग्यूम्स, ज़्यादा दालें, लेंटिल्स, मांस मछलियों से मिलते हैं, लीवर से मिलता है, बीन से मिलेगा। और इस प्रकार से डाइट जैसे पालक हो गया, बादाम हो गया, गुड़ से बनी चीज़ें हो गई, गन्ना हो गए, सेब हो गया, अनार हो गया, इनसे आपको आयरन ज़्यादा मात्रा में मिल सकता है। साथ ही साथ में आप हर दिन एक आयरन की, आयरन फोलिक एसिड की गोली लीजिए या सिरप फॉर्मेट लीजिए। इन डाइट को आप हमेशा या गोलियों को हमेशा खाना खाने के आधे घंटे के बाद लीजिए। कभी-कभी इनको लेने से कभी-कभी कॉन्स्टिपेशन मतलब लेटरिन या टॉयलेट टाइट होने की समस्या हो सकती है, जिससे आपको घबराने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और इसके अलावा आप अपने बालों में हर महीने में एक बार पीआरपी, मेसोथेरेपी की ट्रीटमेंट ज़रूर लें, जब तक कि हेयर या कहना चाहिए कि आपके शरीर में आयरन या ब्लड की जो कमी थी वो अच्छे तरीके से कंट्रोल ना हो जाए। साथ में हम आपको मिनोक्सिडिल, बायोटिन की टेबलेट ताकि अन्य कोई न्यूट्रिशन की कमी उसको देने के लिए बी कॉम्प्लेक्स भी दिया जा सकता है। तो इन ट्रीटमेंट के दौरान अगर आपको लगता है कि ये सब इम्प्रूवमेंट हो रहा है तो इन ट्रीटमेंट को आप कंटिन्यू कर सकते हैं, या लगता है कि कुछ और कंसल्ट करना है, शैम्पू चेंज करना है, ऑयलिंग अलग से करना है, तो उसके लिए आप मेरे को कमेंट करिए, मेरे क्लिनिक में आके मिलिए, या किसी प्रकार की और जानकारी चाहिए तो आप उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को हिट करें।